हम अपने आस पास बहुत तरह की क्रियाएं देखते हैं, इसमें से बहुत सारी क्रियाएं जो हैं वो भौतिक रूप से होती हैं, बहुत सारी क्रियाएं जो हैं वो रासायनिक रूप से होती हैं, या हम कहें कि किसी-किसी वस्तू में बहुतिक परिवर्तन देखने को मिलता है और कहीं कहीं पर हम देखते हैं रासायनिक परिवर्तन होते हैं अब हम कुछ ऐसे अभिक्रियाओं के बारे में जानेंगे जो की अलग तरह के होती हैं जिन में कुछ न कुछ परिवर्तन होता है जहां पर कुछ नया होता है यह नया जो है वो किस तरीके से होता है, इन सभी परिवर्तनों को जानने के लिए हमें ये जानना आवश्यक है कि वास्तों में रासाइनिक अभिक्रियाएं क्या होती हैं, तो इस अध्याय का नाम रासाइनिक अभिक्रिया एवं समिकरण है, चुकि कभी भी जब दो या दो स अधिक पदार्थ आपस में क्रिया करते हैं, तो कुछ नया बनता है, एक नया पदार्थ की उत्पत्ती होती है, अब जब ये नया पदार्थ बनता है, तो इस नया पदार्थ के बनते समय बहुत सारे परिवर्तन होते हैं, ये परिवर्तन कई तरीके से हो सकते हैं, या तो उ आई बार हम देखते हैं कि ऐसे परिवर्तनों में गैज भी उत्पन होती है। तो वास्तों में ये जितने भी हमने देखा कि परिवर्तन के प्रकार है या परिवर्तन हो रहा है इसको हम माप पा रहे हैं या इसके क्या माप दंड हैं इसे जानने के लिए हमने अलग-अलग वर्गों में से देखा कि अवस्था परिवर्तन भी हो सकता है उस पदार्त का र कुछ उदाहरनों को भी अगर हम इसके साथ साथ देखेंगे तो शायद बहुत अच्छे से यह समझ पाएंगे कि वास्तों में रासायनी कभी क्रियाएं क्या होती हैं तो जब भी कोई रासायनी कभी क्रिया होती है तो कुछ नया बनता है और जो जिन पदार्थों से ये नय पदार्थ की उत्पत्ती होती है उस नय पदार्थ में कुछ न कुछ परिवर्तन देखने को मिलता है अपने पूरुवत जो भी पदार्थ है जिन से वो बना है उसकी तुल्ला में वहां कुछ नया हमें देखने को मिलता है तो सबसे पहले हम पहले वर्ग में देखेंगे कि यदि अवस्था परिवर्तन हो रहा है तो कैसी क्रियाएं हमारे आसपास देखने को मिलती हैं कुछ उदाहरन उसमें से हम देखेंगे हम अपने दैनिक जीवन में से कैसे हम उसे समझ पाते हैं कि यहां पर रासायनी कभिक्रिया हो रही है जैसे दूद का दही बन जाना दूद जब हम पीते हैं तो यह मीठा होता है और जब हम देखते हैं यह दही बन गया तो दही बन गया यहां पर यह खटा भी हो गया यहां पर स्वाद में भी परिवर् यहां पर हम एक रासायनिक परिवर्तन की भी बात करेंगी साथ ही साथ कि मैगनीशियम रिबन को जब जलाया जाता है तो मैगनीशियम रिबन के जलने पर भी हम देख रहे हैं कि मैगनीशियम रिबन जो है वो ठोस रूप में है और इसके अवस्था परिवर्तन हुआ इसमें जलती है, फुलजड़ी का दहन होता है, वह भी अवस्था परिवर्तन का ही एक उदारन होगा, साथ ही मुंबत्ती का जलना, जब मुंबत्ती जलता है, मुंबत्ती पिघलने लगती है, मुंबत्ती जलकर उसमें से कुछ गैसेज निकलती है, जलवाश्प निकलते हैं, तो इ हम देखते हैं कि बदल रहा है साथ ही उसकी अवस्था में भी परिवर्तन होता है केक बनता है जब केक बनाते हैं तो केक बनाने के लिए जो सामगरी हम यूज करते हैं और केक बनने के बाद जो स्थिती होती है वो भी एक अवस्था परिवर्तन का ही उदाहरन है कि यहां भी रासायनिक अभिक्रिया हो रही है, साथ ही भोजन जब हम पकाते हैं, तो भोजन पकाते समय भी हम देखते हैं, कि यहां भोजन पकाने से पहले या अलग तरीके से और पकाने के बाद इसकी अवस्था बदल गई, तो यह भी एक रासायनिक परिवर्तन का बहुत अच्छा तो जब कभी भी कोई रासायनिक अभिक्रिया होती है, तो कुछ नया बनता है, तो यहां पर हम जो नया बन रहा है, वो रंग परिवर्तन के माध्यम से समझेंगे, तो जैसा कि हम देखते हैं, कच्छा फल होता है, वो रासायनिक अभिक्रिया के माध्यम से पके फल में पर कच्चा जो अनाज है वह पका भोजन बन जाता है तो ये भी रंग परिवर्तन यहां भी हम देखते हैं हल्दी और साबुन की क्रिया जब होती है तो यहां भी हम देखते हैं कि हल्दी पीले रंग का है साबुन की क्रिया होती है तो वहाँ लाल रंग उत्पन होता है तो यहाँ भी रंग परिवर्तन देखने को मिलता है साथ ही लोहे में जंग लगना एक बहुत अच्छा उदाहरण है कि लोहे का रंग जंग लगने के बाद जो है वो परिवर्तित हो जाता है जंग का जो रंग है वो भूरा हो जाता है, लोहे का जो रंग है वो परिवर्तित हो जाता है, यहाँ पर हम तामबे के बरतन पर भी जब हम कोई रासायनी कभी क्रिया देखते हैं, तो वहाँ भी हम देखते हैं कि तामबे के बरतन पर बहुत दिनों तक एदि उसे खुला छो दिखाई देता है, तो यह भी रासायनिक परिवर्तन, रंग परिवर्तन के माध्यम से हमने समझा, अब हम देखेंगे ताप में परिवर्तन, तो जब कभी भी रासायनिक अभी क्रिया होती है, तो उन रासायनिक अभी क्रियाओं के दौरान ताप में भी परिवर्तन होता है, कुछ ऐसी अभी क्रियाए होती है जहां उश्मा ग्रहन की जाती है और कुछ ऐसी अभी क्रियाए होती है जब अभी क्रिया के फलसरूप उश्मा उत्पन होती है तो यहां हम देख रहे हैं कि यदि कली चुना लिया जाए और उसमें पानी डालते हैं तो यहां उश्मा उत्पन होती है तो यह भी ताप परिवर्तन का एक उदाहरण है अमोनियम क्लोराइड और पानी यदि इसमें डालते हैं तो यहां भी हम देखते हैं कि इस तरह का विल परिवर्तन दिखाई देता है अगला जो है यदी मान लीजिए सांद्र अमल है और चार है यहां भी हम देखेंगे सांद्र अमल और चार यदी मिला जिया जाए तो यहां भी उश्मा में परिवर्तन हमें दिखाई देता है जब कभी भी मेथेन का दहन होता है मेथेन जो है व तो यहां पर हमने देखा कि जो रासायनिक परिवर्तन हुआ है, कैसे हुआ रासायनिक परिवर्तन? इससे समझने के लिए हमने ताप में परिवर्तन के माध्यम से समझा. तो ऐसे अलग-अलग वर्ग में हम देख रहे हैं कि रासायनिक परिवर्तन हो रहा है लेकिन कहीं परवस्था परिवर्तन हो रहा है कहीं रंग परिवर्तन हो रहा है कहीं तापन परिवर्तन हो रहा है इसी कड़ी में हम अगला जो वर्ग देखेंगे रासायनिक अभी क्रिया के फल सोरुप- गैस उत्पन होती है जैसे एक उदारण हम देख रहे हैं कि जब कभी भी चूना और जल इनकी क्रिया कराई जाती है तो यहाँ पर कार्बन डियोक्साइड निकलती है साथ ही अमल और जिन्क की क्रिया कराई जाती है तो हाइडरोजन गैस उत्पन होती है सीरका और खाने का सोड़ा इसकी क्रिया कराई जाती है तो यहां भी हम देखते हैं कि बुलबुले निकलते हैं कारबन डैयोकसाइड गैस के रूप में इसी के साथ यदि किसी अमल और जो टैबलेट का रैपर होता है तो इन रैपर के साथ जब अमल की क्रिया कराई जाती है तो यहां भी हम देखते हैं हाइडरोजन गैस उत्पन होती है यहां पर हमने देखा कि जब भी किसी रासायनी कभी क्रिया में गैस उत्पन हो रही है और इस गैस के साथ-साथ उस रासायनी कभी क्रिया में कुछ नए पदार्त का बनना भी हम यहां पे देख पा रहे हैं, तो नए पदार्त का बनना साथ ही गैस का भी उत्पन होना, यह दोनों ही इसे दर्शाता है कि यहां पर रासायनी कभी क्रिया हो रही है, तो यहां जितने भी उदारण हमने देखा कि गैस उत्पन होने में यहां नया जो बना वो अवच्छेप के रूप में बना, वो अवच्छेप किसी भी रंग का हो सकता है, तो यहाँ पर हमें मुख्य रूप से यह देखना है कि किस-किस अभिक्रिया में अवच्छेप बनता है, या हमारे दैनिक जीवन में भी क्या ऐसा कोई उदाहरन है जहां पर आसायनिक परिवर्थन हो रहा है आउच्छेप के रूप में हम देख पा रहे हैं उसे तो इसका बहुत अच्छा एक उदाहरन हम देखेंगे कि जब कभी भी गरम दूद में नीमू निचोड दिया जाए तो जब भी गरम जो दूद होता है उसमें यदि हम नीमू नी चोड़ देते हैं तो निशित रूप से वह दूद जो है वो पूरा फट जाता है और यहां पर फट के पूरा जो दूद है उसमें पानी निकल के आ जाता है और एक अवच्छेप जैसा दिखाई देने लगता है इसके बाद एक अगला हम रासायनिक अभिक्रिया के रूप में समझेंगे कि जब भी बेरियम क्लोराइड में बीए सी एल टू में H2SO4 याने की सलफ्यूरी कम डाला जाता है तो बेरियम सलफेड का सफेद अच्छेप यहां दिखाई देने लगता है अगला हम देखेंगे कि जब कभी भी चूने के पानी में कार्बन डियोकसाइड को प्रवाहित करते हैं तो चूने का पानी याने कैल्शियम हाइड्रोकसाइड इसमें जब कार्बन डियोकसाइड प्रवाहित की जारी है तो कैल्शियम कार्बोनेट का सफेद अउच्छेप प्राप्त हुआ तो तो यह भी एक रासायनी कभी करिया है यहां भी कुछ नया बन रहा है परिवर्तन हो रहा है अगला एक उधाहरण हम देखेंगे आउचहेrika बनने के आधार पर ही कि जब सिल्वर नाइटरेत है उसमें सोडियम क्लोराइट डाले जाती है तो सिल्वर नाइटरेत में सोडियम क से बनता है AGCL का सफेद आउचेब और सोडियम नाइट्रेड तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक रासाइनी कभिक्रिया हुई है जिसमें आउचेब प्राप्त हुआ AGCL का सफेद आउचेब तो आउचेब का बनना यहाँ पर हमने विभिन अभिक्रियाओं को देखा विभि कैसे कुछ अन्य अभिक्रियाओं भी होती हैं और कुछ नया बनता है तो नया बनने को हम कैसे समझेंगे उसे हमने बहुत अच्छे से विभिन उदारनों के माध्यम से समझा यहाँ पर हम यह समझने का प्रयास करेंगे कि हमारे जीवन में कहां कहां पर रासाइनी कभिक्र या डेली हम देख पाते हैं सबसे महत्वपूर्ण जो है वो है भोजन का पकना हम अपने दीवन में प्रति दिन 3 वार, 4 वार हम भोजन करते हैं और इस भोजन को हम कई रूप में करते हैं तो विभीन प्रकार से जब भोजन पकाया जाता है तो उसका जो कच्चा पदार्थ होता है और भोजन पकने के बाद जो नया बन जाता है वह भी एक रासायनिक अभी क्रिया के अंतरगति आता है साथ ही कोईले का जलना जब हम किसी कागज को जलाते हैं तो कागज का जलना भी एक रासायनिक अभी क्रिया है लोहे की कील में जंग लग जाना ये भी एक रासायनिक परिवर्तन होता है तो इतने सारी अभिक्रियाओं को इतने सारी घटनाओं को जब हमने देखा हमने ये देखा हमने ये समझा कि वस्तु की प्रकृती और जो पहचान होती है उसकी कुछ न कुछ बदल जाती है तो विभिन जो रासाइनी कभी क्रिया है हमने देखी उसमें से कुछ रासाइनी कभी क्रियाओं को हम क्रिया कलाप के मात्यम से समझते हैं जैसे यहाँ पर हम देखते हैं कि एक मैगनीशियम रिबन लिया गया इस मैगनीशियम रिबन को जब हम जलाते हैं तो इसमें से प्रकाश उत्पन होती है और कुछ गैस निकल रही है। तो ये जो magnesium ribbon है जब इसे जलाया जाता है, इसका दहन किया जाता है, तो वायू के साथ, ये उक्सीजन के साथ क्रिया करके, वायू में उपस्थित oxygen के साथ क्रिया करके, यह जो magnesium ribbon है यह magnesium oxide में परिवर्तित हो जाता है तो यहां हम देख रहे हैं कि सफेद powder के रूप में यह जलने के बाद इस watch glass में इकठा हो रहा है अब यहां पर उसकी अवस्था भी परिवर्तित हो गई पहले वह एक थोस रूप में था, ribbon के रूप में था जैसे ही उसे जलाया गया वह powder या चूर्ण रूप में आ जाता है, सफेद रंग का चूर्ण बन जाता है और साथी प्रकाश प्यूत्पन हो रही है और magnesium oxide जो बना यह magnesium oxide छारी परिवर्ति का होता है जब इसमें हम लिटमस पेपर लगाते हैं तो यहां हम देखते हैं कि जो लाल लिटमस पेपर है वह नीले लिटमस में परिवर्तित हो गया magnesium ribbon किस तरह से जलता है और कैसे magnesium oxide में वहाँ परिवर्तित होता है हेलो बच्छों इस अध्याय में रसाइनिक अभी क्रिया के लक्षन और उसके प्रकार को समझने के लिए हम बहुत सारे क्रिया कलाब करेंगे तो चलिए हम इस क्रिया कलाब से अपनी शुरुवात करते हैं इस क्रिया कलाब के लिए हमें जिन चीजों के आउशकता होगी उसमें सबसे पहले ये देखिए मेरे पास ये है मैगनिशियम रिबिन जो लगबग 2 सेंटिमीटर लंबी है और इसे हमने चिम्टी की सहता से इस प्रकार फसा रखा है और ये देखिए स्पिरिट लेंब इसको जलाने के लिए माचिस, पानी, पैट्रिडिश और देखिए ये क्या है मेरे पास ये है लिटमस पेपर ये नीले रंग का और एक लाल रंग का इसकी जोरत हमें कपड़ती है बिल्कुल सही वीलियन की प्रकृती जानने के लिए कोई वीलियन जो है वो अमली है या छारी इसकी जानकारी हमें लिटमस पेपर की सहता सही होती है तो चलिए क्रिया कलाब के शुरुआत करते हैं और इस प्रेट लेम को जला लेते हैं देखिए इस प्रेट लेम जल गया है और अब इस मैंगनिशियम रिबन को हमें जलाना होगा पर बच्चों ध्यान रखें कि जो Magnesium Ribbon है इसे प्रयोग से पहले आप रेतमाल पेपर से रगड़ कर अच्छी तरह साफ कर लें और साथ ही आपको ध्यान रखना होगा कि इसे जलाते समय आप अपनी आखों को जितना हो सके उतना दूर रखें Magnesium Ribbon को हम जला रहे हैं हमें अपने आखों को दूर रखना होगा और यह जो राख हमें प्राप्त हुई है इसे हम पैट्रिटिष में एकत्रित कर लेते हैं यह देखिए यह पैट्रिडिश में हमें यह राख प्राप्त हुई है इस परिक्षन के दौरान क्या आपने मैगनीशियम के अवस्था में कोई परिवर्तन देखा और साथ ही देखिए कि पैट्रिडिश में यह जो राख प्राप्त हुई है यह क्या है मैंगनिशयम को जब हमने जलाया तो वायो में उपस्थित ऑक्सीजन के साथ उसके अभिक्रिया हुई और मैंगनिशयम ऑक्साइड एक नया उत्पाद हमें प्राप्त हुआ इस उत्पाद का जब हम जली वीलियन बनाएंगे तो हमें यह देखना है कि उस वीलियन के प्रकृति कैसी होती है चलिए इसके लिए थोड़ा सा पानी जो है वो हम इस राक में डालते हैं और इसे हमें अच्छी तरह से मिलाना होगा इसको मिलाकर जली वीलियन जो है हम प्राप्त कर लेंगे ग्लास रोट की सहाइता से इसे अच्छी तरह से मिला लीजे यह वीलियन हमारा प्राप्त हो गया है अब इस वीलियन की प्रकृती जो है वो हमें जाचनी है कौन मदद करेगा हमारी लेटमस पेपर? बिलकुल सही हम नीले लेटमस पेपर से शुरू कर रहे हैं नीले लेटमस पेपर को इस वीलियन पर इस परकार से हमने डाल दिया है अब हमें देखना है कि इसके रंग में कोई परिवर्तन हो रहा है या नहीं हो रहा है देखिए मुझे तो इसमें कोई परिवर्टन दिखाई नहीं दे रहा है ठीके चले अब ला लिटमस पेपर की बारी है ला लिटमस पेपर ये ले लिया हमने और इसको इस फिल्डियन में डुबा दिया देखिए इसमें तो परिवर्तन दिखाई दे रहा है लाल लिटमस पेपर जो है वो नीला हो गया है तो हमने देखा कि यह जो वीलियन है यह शारी प्रकृति का है किसी भी रासायनी कभी क्रिया में अभिकारक जो होते हैं उनकी कभी-कभी अवस्था में भी परिवर्तन होता है और हमें नए उत्पात भी मिलते हैं यहाँ पर हम एक और उदाहरन भी क्रिया कलाप के माध्यम से समझेंगे कि कैसे सोडियम सलफेट और बेरियम क्लोराइट की क्रिया से आउक्षे बनता है सोडियम सलफेट जो है उसे हम लेते हैं और सोडियम सलफेट जो विलियन है उसमें धीरे-धीरे करके बेरियम क्लोराइट डालते हैं और जैसे ही सोडियम सलफेट और बेरियम क्लोराइट की क्रिया होती है तो सफेद आउक्षेप हमें प्राप्थ होता है इसे भी हम क्रिया कलाब के माध्यम से समझेंगे तो यहां जो अच्छे बना है सफेद अच्छे यह सफेद अच्छे बनता है बेरियम सलफेट का और बेरियम सलफेट जो है इसका रंग यदि नोट करने दिया जाए तो वास्तों में जो बेरियम सलफेट है वह सफेद रंग क होता है हेलो बच्चों एक और क्रिया कलाप के लिए मैं आपके साथ हूं इस क्रिया कलाप में हम रासाइनी कभिक्रिया के प्रभाव को देखेंगे इसमें हम यह देखेंगे कि जब दो विल्यन को मिलाते हैं तो रासाइनी कभिक्रिया में क्या परिवर्तन होता है इसके इन दो परकनलियों में solutions हैं इसमें है sodium sulphate का विलियन याने की Na2SO4 जहां sodium जो है वो धनायन के रूप में और sulphate रेनायन के रूप में हैं पिलकुल इसी तरह से यह है barium chloride का विलियन बीए Cl2 जहां जो barium है वो धनायन के रूप में और chloride रेनायन जब हम इन दोनों विलियन को मिल करते हैं यह हमारा sodium sulphate का विलियन इसमें barium chloride के विलियन को हम मिलाते हैं तो हम sodium sulphate के विलियन में barium chloride के विलियन को धीरे-धीर डाल रहे हैं आप ध्यान से देखेगा कि इसमें क्या परिवर्तन आपको दिखाई देता है देखे बच्चो हमें यहापर सफेद रंग का यह अगला जो क्रिया कलाप है उसे भी हम समझेंगे की कैसे रासाइनिक अभिक्रिया के दौरान कोई भी गैस निकलती है तो सबसे पहले क्वथन अली में जिंक अली घाली आ जाता है दानेदार झींग और उसमें तनु हइड़ोकलोरीकम लडा जाला गया तो जैसे ही जिंग और तनु हैडोकलोरीकम लापस में क्रिया करते हैं तो इस क्रिया से हम देख रहे हैं कि गैस निकलती है जैसे ही उसके सामने एक जलती हुई माचिस की तीली लेके तो यह जो आवाज आना है, जिंक पर जैसे ही हाइड्रो क्लोरी कामल की क्रिया होती है, तो ये गैस निकली हाइड्रोजन गैस, इसकी वजह से यहाँ पर हमें पॉप की ध्वनी सुनाई देती है। तो ऐसे बहुत सारे उदाहरण हम अपने जीवन में देखते हैं, बहुत सारे रासायनी कभिक्रिया हम अपने आसपास देखते हैं, जहाँ पर रंग में परिवर्तन या गैस का निकलना या वस्था में परिवर्तन हमें दिखाई देते हैं। कि अवस्था में परिवर्तन होता है कुछ में उनके रंग बदल जाते हैं कुछ रासायनी का भिक्रिया में तापमान में परिवर्तन होता है तो कुछ में गैस उत्पन होती है चलिए हम भी एक क्रिया कलाप करते हैं और इस ग्रिया कलाप में हम जो राशाइनी कभी क्रिया करेंगे देखेंगे कि उसमें कौन सा नया उत्पाद मिलता है और कौन सा लक्षण हमें दिखाई देता है इसके लिए देखिए मेरे पास ये है जिंग का चून और इसमें है तनू हाइड्रोक्लोरिक अम्र यानि की HCl. हम ये जो जिंग का चून है इसको परक्नली में थोड़ा सा डाल लेते हैं. और अब क्यूंकि हम तनू HCl यानि की ऐसे ड्यूज करने जा रहे हैं तो हम होल्डर की सायता से पहले इसे पसा लेते हैं. परक्नली को इस तरह से अच्छी तरह ग्रिप में ले ले और फिर ये जो तनू HCl ये इसे धीरे धीरे इसमें डालते हैं. देखे बच्चों जिंग के आसपास आपको ये क्रिया दिखाई दे रही है ना चलिए एक और काम करते हैं. हम इसे इस प्रकार से रखकर इसके पास माचिस जो है माचिस की तिली जला कर ले जाते हैं. देखेगा ध्यान से क्या होता है? देखो बच्चों आपको ये लौ बढ़ती हुई दिखाई दे रही है? देखे ध्यान से आप ध्यान से किजेगा इसको. तो हमने देखा कि जब जलती हुई माचिस की तिली को हम परक्नली के मुख पर ले गए तो उसकी लौ बढ़ गई. आप जानते हैं ऐसा क्यों हुआ? इसका कारण ये है कि जब जिंक तनू-HCl से अभिक्रिया करता है तो जिंक क्लोराइड बनता है और साथ में हाइड्रोजन गैस जो है वो इस परक्नली से निकलने लगी. जिसके कारण जो माचिस की तिली की जो लौ थी वो बढ़ गई थी. क्योंकि हाइड्रोजन गैस जोलंशील भी है तो इस रासाइनिक अभिक्रिया का जो समीकरण है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं.